स्वागत है सभी का फिर से Bharti Vision Classes में। आज हम इस क्लास में कथा सम्राट, उपन्यास सम्राट प्रेमचंद की कहानी संग्रह मानसरोवर भाग वन की प्रथम कहानी अलग्योझा को पढ़ेंगे। सबसे पहले इस कहानी का प्रारंभ करने से पहले हम लेखक परिचय देख लेंगे। चलते प्रारंभ करते हैं लेखक परिचय। प्रेमचंद। प्रेमचंद का जन्म 31 जुलाई 1880 ईस्वी वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ था। मृत्यु 8 अक्टूबर 1936 वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी माता इनकी माता का नाम आनंदी देवी था और इनके पिता मुंशी अजायब राय थे। अगला, इनकी पत्नी का नाम, इनकी पत्नी का नाम शिवरानी देवी था और इनका एकमात्र पुत्र था अमृत राय। इनका मूल नाम यानी इनका जो असली नाम था वो धनपत राय नाम था। और उर्दू में जब ये रचना करते थे तो उर्दू में ये नवाब राय के नाम से रचना करते थे। यह इस स्लाइड में प्रेमचंद से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। आगे और बढ़ेंगे, अगली स्लाइड में हम पढ़ेंगे प्रेमचंद से जुड़े और भी महत्वपूर्ण तथ्य। अगली स्लाइड की ओर चलते हैं हम। इस स्लाइड में प्रेमचंद से जुड़े और भी महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे। सबसे पहला, प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट, प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने कहा। यानी प्रेमचंद को जो उपन्यास सम्राट की संज्ञा दी गई है वह संज्ञा जो then है वो किनका है? वो शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का है। अगला है प्रेमचंद। प्रेमचंद को कथा सम्राट भी कहा जाता है। प्रेमचंद को कथा सम्राट भी कहा जाता है। अगला है प्रेमचंद का मूल नाम। प्रेमचंद का मूल नाम धनपत राय था। प्रेमचंद का मूल नाम धनपत राय था। अगला है प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम दिया, किसने दिया? तो दया नारायण निगम ने दिया। प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम किसने दिया? तो दया नारायण निगम ने दिया। अगला पॉइंट है प्रेमचंद की प्रेमचंद की पहली उर्दू कहानी संग्रह कौन सा है? तो सोजे वतन है। प्रेमचंद की पहली उर्दू कहानी संग्रह कौन है? सोजे वतन है, जिसकी रचना काल क्या है? तो 1908। नेक्स्ट है सोजे वतन में कुल, सोजे वतन में कुल पांच कहानियाँ थी। सोजे वतन में कुल कितनी कहानियाँ थी? पांच कहानियाँ थी। अब हमको बताइए सोजे वतन यानी प्रेमचंद का वह कौन सा कहानी संग्रह है जिसे अंग्रेजों ने जब्त कर लिया था? तो वह कहानी संग्रह है सोजे वतन।
अगला पॉइंट है प्रेमचंद की प्रथम उर्दू कहानी, यानी प्रेमचंद की प्रथम उर्दू कहानी कौन है? तो दुनिया का सबसे अनमोल रत्न, दुनिया का सबसे अनमोल रत्न। अभी बताइए किस कहानी संग्रह में था? तो ये सोजे वतन में था। और किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था? तो जमाना पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। इसकी रचना काल क्या है? तो 1907। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और भी महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे। इस स्लाइड में प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी संग्रह, प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी संग्रह कौन है? तो सप्त सरोज है। प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी संग्रह कौन सा है? तो सप्त सरोज है। अगला पॉइंट है सप्त सरोज में, सप्त सरोज में सात कहानियां संकलित हैं, यानी कितनी कहानियों का संग्रह है सप्त सरोज? तो सात कहानियों का संग्रह है। अगला पॉइंट है नमक का दारोगा किस काव्य संग्रह में था? तो सप्त सरोज में ही संकलित था। अगला, प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी कौन सा है? तो परीक्षा है। प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी कौन सा है? तो परीक्षा है, जिसकी रचना काल क्या है? 1914। किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो सप्त सरोज में संकलित है। प्रेमचंद की अंतिम हिंदी कहानी कौन सा है? तो क्रिकेट मैच है। प्रेमचंद की अंतिम हिंदी कहानी कौन सा है? तो क्रिकेट मैच है। तो प्रेमचंद की पहली हिंदी कहानी परीक्षा 1914, प्रेमचंद की अंतिम कहानी क्रिकेट मैच। परीक्षा किस काव्य किस कहानी संग्रह में? तो सप्त सरोज, क्रिकेट मैच मानसरोवर में संकलित है। अगला, मानसरोवर प्रेमचंद की सबसे प्रसिद्ध कहानी संग्रह है। याद रखिएगा, प्रेमचंद की प्रसिद्धि मानसरोवर के चलते ही मिली है। अगला, मानसरोवर के कुल कितने भाग हैं? तो मानसरोवर के कुल आठ भाग हैं। मानसरोवर के कुल कितने भाग हैं? आठ भाग हैं। अगला पॉइंट है कर्मभूमि, गोदान, निर्मला, वरदान प्रेमचंद की प्रमुख उपन्यास है। याद रखिए, कर्मभूमि, गोदान, निर्मला, वरदान और भी इनके बहुत सारे उपन्यास हैं, परंतु ये सारे उपन्यास इनकी प्रसिद्धि का कारण है, इनकी प्रमुख उपन्यास हैं। नेक्स्ट, इन्होंने नाटक के क्षेत्र में भी कुछ नाट्य रचनाएं की, तो संग्राम, करबला, प्रेम की वेदी इनके क्या हैं? प्रमुख नाटक हैं। अगले स्लाइड की ओर चलते हैं। इस स्लाइड में हम मुंशी प्रेमचंद के सभी उपन्यासों को देखेंगे। इनका पहला उपन्यास सेवा सदन, जिसकी रचना काल कितनी है? 1918। इसके यहाँ प्रमुख पात्र भी दिए हुए हैं, सुमन, कृष्णचंद, गंगाजली। अगला इनका उपन्यास है वरदान, जिसकी रचना काल है 1921। इसके कुछ प्रमुख पात्र हैं सुदामा, वीरजन, कमलाचरण, माधवी, प्रताप।
इनका अगला उपन्यास है प्रेम आश्रम, जिसकी रचना काल है 1921। यह जो उपन्यास है इसका मूल विषय है भारतीय ग्रामीण जीवन का संघर्ष। यानी प्रेमाश्रम उपन्यास में भारतीय ग्रामीण जीवन का संघर्ष का चित्रण किया गया है। इनका अगला उपन्यास है रंगभूमि, जिसकी रचना काल है 1925। यह जो रंगभूमि उपन्यास है यह अन्याय के विरुद्ध संघर्ष का कहानी है। अर्थात इस उपन्यास में जो कहानी चित्रित हुई है वो अन्याय के विरुद्ध संघर्ष की कहानी है इस उपन्यास में। इस उपन्यास का जो प्रमुख पात्र है अर्थात रंगभूमि का जो नायक है, नायक कौन है तो अंधे, अंधे सूरदास हैं। इनका अगला उपन्यास है कायाकल्प। कायाकल्प जिसकी रचना काल है 1926। यह उपन्यास है दाम्पत्य जीवन पर आधारित है। कायाकल्प उपन्यास दाम्पत्य जीवन पर आधारित है। इनका अगला उपन्यास है निर्मला 1927, जो इनका प्रसिद्ध उपन्यास है। यह उपन्यास दहेज प्रथा और अनमेल विवाह की समस्या पर लिखा गया उपन्यास है। इस उपन्यास में गरीबी के चलते दहेज के कारण निर्मला का विवाह उनके पिताजी के उम्र के बराबर वर से होता है। इसलिए इस उपन्यास को, इस उपन्यास का जो मूल विषय है वो दहेज प्रथा और अनमेल विवाह की मूल समस्या पर आधारित है। अगला स्लाइड में चलते हैं, इनका और भी उपन्यास हैं। अगला उपन्यास प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा जिसकी रचना काल है उन्नीस सौ उनतीस। यह जो उपन्यास है भारतीय समाज में विधवा समस्या का चित्रण, यानी इस उपन्यास में भारतीय समाज में जो विधवा समस्या यानी विधवाओं को जो समस्या होता था उस समस्या का इसमें चित्रण किया गया है। इनका अगला उपन्यास है गबन, जिसकी रचना काल है 1931। इस उपन्यास में मह, क्या लिखा, महिलाओं के प्रति, यहाँ थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, इसे महिलाओं पर पढ़िएगा, महिलाओं के प्रति, सॉरी, महिलाओं को पति के जीवन पर प्रभाव, यानी इस उपन्यास में महिलाओं का पति के जीवन पर किस प्रकार प्रभाव रहता है उस प्रभाव का वर्णन गबन उपन्यास में किया गया है। इनका अगला उपन्यास है कर्मभूमि। कर्मभूमि याद आ गया ना, इनका ये प्रसिद्ध उपन्यास है। इस उपन्यास के जो प्रमुख पात्र हैं अमरकांत, सुखदा, समरकांत, ये भी ग्रामीण जीवन से जुड़ा हुआ है। और यह उपन्यास एक प्रकार से कह सकते हैं कि भारत की आज़ादी के लिए जो आंदोलन हुए थे उस आंदोलन से भी यह उपन्यास जुड़ा हुआ है।
और तो और इस उपन्यास में ऊंच नीच के प्रति जो भेदभाव होते थे उसका भी इसमें वर्णन किया गया है। इसलिए यह उपन्यास प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास के अंतर्गत आता है। इनका अगला उपन्यास है गोदान आदाया गोदान, जिसकी रचना काल है 1936। यह उपन्यास एक प्रकार से इस उपन्यास के जो प्रमुख पात्र होरी है, ये पूरे भारतीय किसान पर आधारित है, यानी भारतीय किसान की जो स्थिति थी उसका वर्णन किया गया है। इस उपन्यास में जो होरी जो प्रमुख पात्र है वो पूरे भारतीय किसान का प्रतिनिधित्व पात्र है, पूरे भारतीय किसान का प्रतिनिधि करता है। इसके अन्य पात्र हैं धनिया, गोबर, जो इस उपन्यास में प्रमुख पात्र हैं। अगला इनका अगला उपन्यास है मंगलसूत्र, जो एक अपूर्ण उपन्यास है। इस उपन्यास को पूर्ण इनके पुत्र अमृत राय ने किए थे। अब नेक्स्ट स्लाइड में हम चलते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड में इनके प्रमुख कहानी कहानी संग्रह को देखेंगे। चलिए इस इस स्लाइड में हम देखेंगे प्रेमचंद के प्रमुख कहानी संग्रह। हम इस क्लास में आपके लिए प्रेमचंद से जुड़े सभी तथ्यों को लेकर आए हैं, कोई भी तथ्य छोड़े नहीं है। आप एग्जाम में बैठिएगा तो इससे कई प्रश्न आएंगे, यानी प्रेमचंद से जुड़े हुए जो भी प्रश्न आते हैं परीक्षा में वो इसी कहीं ना कहीं इसी से आते हैं। तो आप एक एक पॉइंट को देखिएगा, क्योंकि हम संपूर्ण प्रेमचंद से जुड़े हुए संपूर्ण मुख्य तथ्यों को लेकर आए हैं, जहां से सवाल बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। हम ऊपर के स्लाइड में देखें प्रेमचंद के सभी उपन्यास। अब इस स्लाइड में देखेंगे प्रेमचंद के सभी कहानी संग्रह। इनका पहला कहानी संग्रह है, इनका पहला कहानी संग्रह है ऐसी सोजे वतन। इनका पहला कहानी कहानी संग्रह है जो हम ऊपर में आपको बता ही दिए थे, जिसके रचना काल है 1908। इसमें कितनी कहानियाँ थी तो पांच कहानियाँ थी। इसी कहानी इसी कहानियों में एक इनका प्रसिद्ध कहानी था दुनिया का सबसे अनमोल रत्न। अब हमको बताइए सोजे वतन को सोजे वतन को किसने जब्त कर लिया था? तो अंग्रेजों ने जब्त कर लिया था। इनका दूसरा कहानी संग्रह था सप्त सरोज, जिसकी रचना काल थी 1917। इसमें कितने कहानी थे? तो सात कहानी थे। इसमें कितने कहानी थे? सात कहानी थे। सप्त सरोज हिंदी का प्रथम कहानी संग्रह है और सोजे वतन उर्दू का प्रथम कहानी संग्रह। याद रखिएगा, प्रेमचंद का हिंदी का प्रथम कहानी संग्रह सप्त सरोज है और प्रेमचंद का उर्दू का प्रथम कहानी संग्रह सोजे वतन है, जिसे अंग्रेजों ने जब्त कर लिया था।
अब इनका अगला कहानी संग्रह है नवनिधि। नवनिधि, नव, नव मतलब नौ, अर्थात नवनिधि नौ कहानियों का संग्रह है। इनका अगला कहानी संग्रह है समर यात्रा। समर यात्रा में इनकी ग्यारह कहानियाँ संकलित हैं। और इनका अंतिम कहानी संग्रह है जो सबसे प्रसिद्ध कहानी संग्रह है, इन्हीं से प्रेमचंद को प्रसिद्धि मिली, वह कहानी संग्रह मानसरोवर। मानसरोवर कुल आठ भागों में क्या है, संकलित है। यानी मानसरोवर के कितने भाग हैं, तो आठ भाग हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ये जितने भी कहानी संग्रह थे ये प्रेमचंद के प्रमुख कहानी संग्रह थे। सप्तसरोज, नवनिधि, समर यात्रा, सोजे वतन, मानसरोवर। याद कर लीजिएगा, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, अगला स्लाइड में हम देखते हैं। इस स्लाइड में हम देखेंगे देखेंगे प्रेमचंद द्वारा संपादित पत्रिका। प्रेमचंद द्वारा प्रकाश संपादित पत्रिका। तो इनका पहला पत्रिका था मर्यादा, दूसरा माधुरी, तीसरा जागरण, चौथा हंस। यानी प्रेमचंद ने जो जिन पत्रिकाओं का संपादन किया था वो पत्रिकाएं थे मर्यादा, माधुरी, जागरण, हंस। याद कर लीजिएगा। प्रेमचंद द्वारा संपादित पत्रिका कौन कौन है, तो याद कर लीजिएगा, मर्यादा, माधुरी, जागरण, हंस। इस स्लाइड में अब हम प्रारंभ करते हैं मानसरोवर भाग वन की पहली कहानी अलग्योझा को। यह कहानी जो है ये घर बंटवारा, यानी घर में जो अलगाव होता है, लोग बेघर होते हैं, उस पर आधारित ये कहानी है। सबसे पहले अलयोग अलग्योझा का रचनाकाल, रचनाकाल कितनी है तो 1928। किस पत्रिका में यह अलग्योझा कहानी प्रकाशित हुई तो जमाना पत्रिका। एक एक बिंदु को पढ़ते जाएंगे। अगला है, यह कहानी मानसरोवर भाग वन में है और इसके लेखक कौन है तो प्रेमचंद हैं। अब अलग्योझा कहानी के प्रमुख पात्रों को देखते हैं। सबसे पहला पात्र है भोला महतो। भोला महतो रघु का पिताजी, जो रघु की माँ के मर जाने पर अपनी दूसरी सगाई पन्ना से करता है। भोला महतो को पन्ना से तीन पुत्र लक्ष्मण, केदार और खुन्नू और एक पुत्री झुनिया थी, अर्थ अर्थात झुनिया होती है। यानी जब भोला महतो की पहली पत्नी मर जाती है जिसका पुत्र रघु था, तो उसके बाद वे पुनः पन्ना से शादी करते हैं और पन्ना से उसे चार संतानें होती हैं, जिसमें से तीन लड़के और एक लड़की। अगला पात्र है नेक्स्ट स्लाइड में पन्ना। अगला पात्र है पन्ना।
भोला महतो की दूसरी पत्नी थी। भोला महतो से इसे चार संतानें हुई थी। कौन कौन बताइए? लक्ष्मण, केदार, खुन्नू और झुनिया। यह रूपवती स्त्री थी। कहानी के प्रारंभ में रघु को बहुत सताती थी, परंतु भोला महतो के मर जाने के बाद रघु ही पन्ना का सहारा बनता है। यानी जब रघु महतो इसे विवाह कर कर ले आते हैं तो पन्ना रघु को रघु को बहुत सताती थी, उसे परेशान करती थी और घर का सारा काम भी उसे ही करना पड़ता था। परंतु जब भोला महतो की मृत्यु हो जाती है तब रघु ही पन्ना का सहारा बनता है। आगे है रघु की पत्नी मूलिया के कारण। जब रघु के पिता मर जाते हैं तो पन्ना और रघु में जिस प्रकार प्रारंभ में जिस प्रकार अलगाव का भाव था वो समाप्त हो जाता है और सभी लोग प्रेम पूर्वक रहने लगते हैं। पर पन्ना के कहने पर जब रघु मुलिया को, जो उसकी पत्नी थी, उसे जब नैहर से लाता है तो मुलिया के कारण ही रघु से algojha कर लेती है। यानी पन्ना जो है मुलिया के कारण ये क्या करती है, रघु से algojha यानी बंटवारा कर लेती है। कहानी के अंत में यह मुलिया का सहारा बनती है। जब कहानी के अंत में रघु की मृत्यु हो जाती है तो फिर मूलिया की सहारा फिर कौन बनती है, तो पन्ना ही मूलिया का सहारा बनती है। तो कह सकते हैं इस कहानी में पन्ना बहुत ही महत्वपूर्ण पात्र है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पात्र रघु। इस कहानी का प्रमुख पात्र है भोला महतो का पहला पुत्र। यानी भोला महतो की जो पत्नी मर जाती है उसी का यह पुत्र होता है। तो भोला महतो का रघु पहला पुत्र होता है। भोला महतो के मर जाने पर घर का सारा, घर का सहारा बनता है। अर्थात जब भोला महतो की मृत्यु हो जाती है तब घर का सहारा कौन बनता है, तो रघु ही बनता है। यह पन्ना को हमेशा अपनी सगी माँ की तरह चाहता है, परंतु प्रारंभ में पन्ना इसे बहुत परेशान भी करती है। लेकिन जब भोला महतो की मृत्यु हो जाती है तो रघु और पन्ना में जो अलगाव था, है ना, वो समाप्त हो जाता है और सभी प्रेम पूर्वक रहने लगते हैं। अब आगे देखिए, जब मुलिया, जब मुलिया को यह अपने नैहर से ले आता है तो मुलिया के कारण इसे अपनी सौतेली माँ और भाइयों से algojha होना पड़ता है। अर्थात मुलिया के कारण जो इसकी पत्नी है उसके कारण इसे अपनी सौतेली माँ और भाइयों से क्या होना पड़ता है, अलग होना पड़ता है। और algojha होने के कारण, अर्थात अलग होने के कारण यह चिंता में रहने लगता है और उसी चिंता के कारण इसकी मृत्यु भी हो जाती है। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं इसके अगले प्रमुख पात्र इसके अगले प्रमुख पात्र पात्रा है मुलिया। मुलिया रघु की पत्नी है। रघु क्या है? पत्नी है। स्वभाव से बहुत जिद्दी औरत है। रघु के मर जाने के बाद केदार इसको चाहने लगता है और मुलिया के क्या है? दो लड़के हैं। रघु जिसे मूल रघु की पत्नी मुलिया है। और जब मुलिया अलग हो जाती है, यानी पन्ना से अलग हो जाती है और रघु और रघु को लेकर अलग रहने लगती है, तब रघु बेचार बेचारे का मृत्यु हो जाता है। और उसका मृत्यु होने के बाद इसका कोई सहारा नहीं रहता है, जबकि इसके दो लड़के भी छोटे छोटे लड़के भी होते हैं। तब केदार इसका सहारा बनता है और केदार ही मुलिया को चाहने लगता है और अंत में, कहानी के अंत में केदार और मुलिया के बीच सगाई की भी बात तय होती है। अब इस कहानी के कुछ अन्य पात्र हैं। अन्य पात्र हैं लक्ष्मण, केदार, खुन्नू, झुनिया। ये सभी क्या हैं? ये सभी जो है पन्ना के संतान हैं। पन्ना के जो सबसे बड़े संतान थे वो केदार थे। उसके बाद लक्ष्मण, लक्ष्मण के बाद खुन्नू, खुन्नू के बाद झुनिया। अब मुलिया कौन थी? तो रघु की पत्नी थी। मुलिया कौन थी? रघु की पत्नी थी। स्वभाव से बहुत जिद्दी औरत थी और उसी के कारण रघु बेचारे को अपने सभी भाइयों से क्या होना पड़ता है? अलग भी होना पड़ता है और उसी अलगाव के कारण बेचारा दुखित रहने लगता है और उसका स्वास्थ्य भी खराब हो जाता है, जिसके कारण अंत में वह इस संसार को छोड़ भी देता है। अब चलते हैं अब चलते हैं इस कहानी के कथासार को हम देखते हैं अगली स्लाइड में। कथासार, भोला महतो की पहली पत्नी के मर जाने पर भोला महतो अपनी दूसरी सगाई रूपवती पन्ना से करता है। पन्ना रघु को बहुत सताती है। यानी जब पन्ना, जब भोला महतो की दूसरी पत्नी बनकर आती है तो उसकी पहली पत्नी का पुत्र जो रघु था उसे वह बहुत सताती है, बहुत परेशान करती है। और पन्ना रघु को बहुत सताती है, रघु को ही घर का सारा काम करना पड़ता है। यानी जब पन्ना सगाई, दूसरी सगाई होकर भोला महतो की पत्नी बनकर आती है तो घर में वह अपना घर में स्वामिनी बनकर रहती है और बेचारे रघु को परेशान भी करती है और घर का सारा काम भी, यानी घर के अंदर जितना भी काम होता है सारा काम रघु को ही करना पड़ता है। भोला महतो के मर जाने पर, लेकिन जब भोला महतो मर जाते हैं, है ना, भोला महतो के मर जाने पर घर का सारा जिम्मेवारी रघु उठाता है। पन्ना के हृदय में अब रघु के लिए प्रेम है। अर्थात समझिए, जिस समय पन्ना नई नई थी उस समय रघु को बहुत सताती थी, उसके अंदर रघु के प्रति ईर्ष्या का भाव था।
परंतु जैसे ही भोला महतो मर जाता है तब पन्ना के हृदय में अब रघु के लिए क्या हो चुका है? प्रेम हो चुका है। क्यों हो चुका है? क्योंकि उसके मर जाने के बाद पन्ना को ऐसा लगता है कि अब रघु रघु को हम जितना परेशान किए थे उसका अब बदला लेगा, परंतु रघु ऐसा नहीं करता है। रघु और अपने भाइयों को बहुत अच्छी तरीके से रखता है। इसके कारण पन्ना के अंदर जो ईर्ष्या का भाव था वो अब नहीं रहा। अब उसके हृदय में रघु के लिए क्या है? मातृत्व प्रेम है। आगे पन्ना के जिद पर रघु मुलिया को नैहर से विदा करा कर ले आता है। पन्ना जिद कर देती है रघु को कि जाओ मुलिया को ले आओ, कितने दिन नैहर में रहेगी। अब होता क्या है कि मुलिया के आने से मुलिया के आने से घर में अलग्योझा हो जाता है। यानी जैसे ही मुलिया आती है और मुलिया के आने से घर में क्या होता है? बंटवारा हो जाता है। पन्ना अपनी चारों संतान को लेकर अलग हो जाती है, परंतु रघु आज भी उसके लिए क्या है? भगवान है। क्यों आज भी उसके लिए भगवान है? क्योंकि जब भोला महतो मरे थे तो सभी उसके जितने बच्चे थे सभी छोटे छोटे थे, सभी बच्चों को रघु ने ही क्या किया था? पाला था। इसीलिए आज भी रघु पन्ना रघु पन्ना के लिए क्या है? भगवान है। अगले स्लाइड में इसके और भी कथासार बचे हुए हैं। आगे क्या होता है? रघु ईमानदार, मेहनती और शरीर से बिल्कुल स्वस्थ था। यहाँ छूट गया है। रघु ईमानदार, मेहनती और शरीर से बहुत ही स्वस्थ था, परंतु और शरीर भी हिष्ट पुष्ट था, परंतु अलग्योझा होने से दिन प्रतिदिन उसकी सेहत खराब होती जा रही है, जा रही थी और एक दिन ऐसा हुआ कि उसकी मृत्यु भी हो जाती है। उसका सपना था, उसका सपना था, रघु का सपना था कि तीनों भाई खेती करेंगे और वह महतो बनकर इधर उधर घूमेगा और जहाँ तहाँ पंचायती करेगा, परंतु सारा सपना उसका चूर चूर हो जाता है मुलिया के आने से। अब रघु की मृत्यु हो जाने पर, जब रघु इसी चिंता में जब मर जाता है, यानी अलगाव के चिंता में जब वह संसार को छोड़ देता है, तब मुलिया का सहारा है ना, मुलिया का सहारा पन्ना बनती है। क्योंकि जब रघु मर जाता है तो मुलिया का कोई सहारा नहीं होता है, उसके मात्र दो संतान होते हैं, वो भी बहुत छोटे छोटे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं। तो फिर पन्ना ही मुलिया का सहारा बनती है और कहानी के अंत में केदार मुलिया को अपना लेता है, यानी केदार मुलिया को अपना लेता है, ये कहानी के अंत में होता है।
अब चलते हैं इस कहानी के कुछ प्रमुख संवाद को देखते हैं अगली स्लाइड में। प्रमुख संवाद इस स्लाइड में हम देखेंगे मानसरोवर भागवन की पहली कहानी अलग्योझा के प्रमुख संवाद, क्योंकि ये परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबको पता है कि जेएसएससी झारखंड पीजीटी हिंदी के सिलेबस में मानसरोवर भागवन को शामिल किया गया है, तो उसे जितने भी कहानी सभी कहानी को लेकर आऊँगा। आज मैं इसकी पहली कहानी अलग्योझा को लेकर आया हूँ। इस कहानी में हम सबसे पहले इसके संपूर्ण कहानी पर चर्चा किए, इसके बाद अंत में टॉप हंड्रेड एमसीक्यू भी देखेंगे। वीडियो पर बने रहिएगा। इसका पहला संवाद है, इस कहानी का पहला जो महत्वपूर्ण संवाद है, मैं तो हूँ ही काकी, डर किस बात का है। मैं तो हूँ ही काकी, डर किस बात का है। यह कथन किसका था? तो यह कथन रघु का था पन्ना को, यानी पन्ना को रघु कहता है जब भला महतो इस संसार को छोड़कर चले जाते हैं तो रघु पन्ना को कहता है कि मैं तो हूँ ही काकी, डर किस बात का है। इसका दूसरा इसका दूसरा प्रमुख संवाद था, चल मैं बुढ़ी हुई अब हंसुली पहनकर क्या करना है। चल मैं बूढ़ी हुई अब हंसुली पहनकर क्या करना है। जब रघु गाय खरीदने का बात करता है तब वह बोलती है कि यह हंसुली ले लो, हंसुली बेचकर गाय खरीद लेना। तब रघु बोलता है कि नहीं हंसुली मत बेचो। तब वो बोलती है चल मैं बूढ़ी हुई अब हंसुली पहनकर क्या करना है। यह कथन किसका था? तो पन्ना का कथन था, किसे? रघु को बोली थी। नेक्स्ट इसका संवाद है, उसी का तुरंत जवाब देता है रघु, तुम अभी से कैसे बूढ़ी हो गई, गांव में है कौन तुम्हारे बराबर। कहता है रघु, कहता है पन्ना को, जब पन्ना कहती चल मैं बूढ़ी हुई अब हंसुली पहनकर क्या करना है, तब रघु पन्ना को कहता है तुम अभी से कैसे बूढ़ी हो गई, गांव में है कौन तुम्हारे बराबर। यह रघु रघु किसे कहता है? तो पन्ना को कहता है। नेक्स्ट स्लाइड में इसका और भी एमसीक्यू और भी प्रमुख संवादों को देखेंगे। अगला संवाद है, रुपये पैसे तेरे हाथ में देने लगूं तो दुनिया क्या सोचेगी, यह तो सोच। यह कथन किसका है? रघु का है। जब वह मुलिया को ले आता है तो मुलिया को पन्ना से ईर्ष्या होने लगती है कि पन्ना सारे पैसों को रखती है, और वह कह, वह रघु से कहता है तुम कमाते हो और सारे पैसे का मालिक पन्ना बनी फिरी है, मैं यह न होने दूंगा, मुझे कुंजी चाहिए, है ना, मुझे संदूक का कुंजी चाहिए। तब वह तब रघु कहता है मुलिया को कि क्योंकि रघु को समाज से, रघु एक सामाजिक व्यक्ति था और नहीं चाहता कि समाज में उसके लिए कोई उस पर हंसे, वैसा कोई काम करे जो समाज के लिए कलंकित कार्य हो। तब वह कहता है कि रुपये पैसे तेरे हाथ में देने लगूं तो दुनिया क्या सोचेगी, यह तो सोच। यह रघु मुलिया को समझाते हुए कहता है। उसका अगला अगला इसमें संवाद है, अगर लड़के अगर लड़के बाप के हैं तो उसे मरते दम तक तुम्हारा पोस मानेंगे। ये कौन कहती? पन्ना रघु को कहती है, क्योंकि रघु जब, रघु और पन्ना में जब बंटवारा हो जाता है तब वह बोलती है, अगर लड़के बाप के हैं तो मरते दम तक तुम्हारा पोस मानेंगे। अर्थात उनका, अर्थात पन्ना का कहना था कि तुम्हें के कारण आज तुम न होते तो न जाने ये लड़के कहाँ कहाँ भटकते होते, आज तुम ही हो जिसके कारण हमारे लड़के सभी सही सलामत है। इसलिए वह कहती है, जब वह अलग हो जाते हैं तब वह कहती है, क्योंकि अलग होने के बाद पन्ना को या रघु को पन्ना और अपने सभी भाइयों की चिंता होती है, फिर भी वो बोलती है, फिर भी बोलती है कि हम मरते दम तक तुम्हारा ही पोस मानेंगे, आज तुम ना होते तो आज हमारे लड़के न जाने कहाँ कहाँ होते। अगला संवाद है, वह तुझी पर दांत लगाए बिठा है, बैठा है, तेरे सिवा कोई और उसे नहीं भात, उसे नहीं भाती। यहाँ देखिए, यहाँ जब कहानी के यह अंत में संवाद आया है कि वह तुम्ही पर, वह तुझी पर दांत लगाए बैठा है, तेरे सिवा कोई और उसे नहीं भाती। यह कथन किसका था? तो पन्ना का कथन था। किससे? केदार को वह कही थी, किसके प्रति? मुलिया के प्रति। जब रघु की मृत्यु हो जाती है तब पन्ना मुलिया से कहती है, पन्ना मुलिया से कहती है कि वह तुम ही पर, है ना, वह तुम ही पर दांत लगाए बैठा है, क्योंकि केदार को तुम्हारे सिवा और कोई नहीं भाती। ये कहानी के अंत में यह संवाद आया है। अब अगला स्लाइड में चलते हैं इस कहानी के टॉप एमसीक्यू। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे इस कहानी के टॉप एमसीक्यू। हम लगभग 100 एमसीक्यू लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं और सभी एमसीक्यू प्रेमचंद और उससे कहानियों से जुड़े हुए एमसीक्यू हैं। आप एक एक एमसीक्यू क्वेश्चन को देखिएगा, परीक्षा के दृष्टि से सभी एमसीक्यू महत्वपूर्ण हैं। चलते हैं पहला एमसीक्यू की ओर। अलग्योझा, अलग्योझा कहानी किसकी रचना है? अलग्योझा कहानी किनकी रचना है? ये Suryakant Tripathi Nirala, B Nirmala, C Premchand, D Jaishankar Prasad. तो सही आंसर क्या होगा? सी प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, अलग्योझा कहानी का रचना काल क्या है? अलग्योझा कहानी का रचना काल क्या है? ऑप्शन नंबर ये है 1928, बी 1932, सी 1933, डी 1940। तो सही आंसर होगा 1928। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? ऑप्शन नंबर ये है अठारह सौ छियासी, अठारह सौ अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी, दो हज़ार एक। तो प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? तो सही ऑप्शन है अठारह सौ अस्सी। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ये है Allahabad, B Patna, C Varanasi, D Gujarat. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वाराणसी। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? A Nawab Rai, B Dhanpat Rai, C Premchand, D Munshi. तो प्रेमचंद का जो मूल नाम था, हम इस वीडियो के प्रथम स्लाइड में ही आपको बता दिए थे। तो प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? तो धनपत राय। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से रचना करते थे? ऑप्शन ए है Nawab Rai, B Premchand, C Dhanpat Rai, D Munshi. तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नवाब राय। अगला प्रश्न है, मानसरोवर किनका प्रसिद्ध कहानी संग्रह है? ऑप्शन नंबर ए है Premchand, B Premchandra, C Krishna Sobti, D Renu. तो सही आंसर होगा मानसरोवर प्रेमचंद का क्या है? प्रसिद्ध कहानी संग्रह है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद को प्रेमचंद को कथा सम्राट किसने कहा? ऑप्शन नंबर ये है Acharya Shukla, B Sharat Chandra Chattopadhyay, C Namvar Singh, D Mahavir Prasad Dwivedi. तो इसका सही आंसर होगा option number B Sharat Chandra Chattopadhyay. अगला प्रश्न है, प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम किसने दिया? ऑप्शन नंबर ये है Acharya Shukla, B Hazari Prasad Dwivedi, C Mishra Bandhu, D Daya Narayan Nigam. तो सही आंसर होगा option number D Daya Narayan Nigam. अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कहानी संग्रह प्रेमचंद का नहीं है? इनमें से कौन सा कहानी संग्रह प्रेमचंद का नहीं है? ऑप्शन नंबर ये है सोजे वतन, बी मानसरोवर, सी सप्तसरोज, डी छाया। तो सबको पता है छाया कहानी संग्रह नहीं, छाया क्या है? काव्य संग्रह है। किनका है? तो जयशंकर प्रसाद का है। तो ये ऑप्शन नंबर डी गलत है। तो यही क्या है? इस प्रश्न का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, मानसरोवर, मानसरोवर कितने भागों में संकलित है? ऑप्शन नंबर ये सात, बी आठ, सी बारह, डी पंद्रह। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी आठ भागों में संकलित है। अगला प्रश्न है, नवनिधि किनका कहानी संग्रह है? ऑप्शन नंबर ये है Jaishankar Prasad, B Suryakant, C Premchand, D Dwivedi ji. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की कौन सी कहानी संग्रह को अंग्रेजों ने जब्त कर लिया? प्रेमचंद की कौन सी कहानी संग्रह को अंग्रेजों ने जब्त कर लिया? ये मानसरोवर, बी सोजे वतन, सी सप्तसरोज, डी नवनिधि। तो इसका सही आंसर होगा बी सोजे वतन। अगला प्रश्न है, समर यात्रा में किस प्रकार की कहानियां संकलित हैं? ये प्रेममूलक, बी यथार्थवादी, सी सामाजिक, डी राजनीतिक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी राजनीतिक। अगला प्रश्न है, समर यात्रा, समर यात्रा कहानी संग्रह में कुल कितनी कहानियां संकलित हैं? ऑप्शन नंबर ये ग्यारह, बी बारह, सी आठ, डी पाँच। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ग्यारह। समर यात्रा में कितनी कहानियां हैं? तो ग्यारह हैं। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की प्रथम उर्दू कहानी कौन है? ऑप्शन नंबर ये सोजे वतन, बी दुनिया का सबसे अनमोल रत्न, सी परीक्षा, डी सप्तसरोज। इसका सही आंसर होगा पहली, इनका जो पहले उर्दू कहानी संग, कहानी है वो दुनिया का सबसे अनमोल रत्न है और सोजे वतन इनका उर्दू का पहला कहानी संग्रह है। यानी दुनिया का जो सबसे अनमोल रत्न है वो सोजे वतन में ही है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की कहानियों में किस प्रकार का भाव होता है? ऑप्शन नंबर ये है यथार्थवादी, बी है आदर्शोन्मुख यथार्थवादी, सी है ए और बी दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। यानी प्रेमचंद की कहानियों में यथार्थवादी भाव भी रहता है और आदर्शोन्मुख यथार्थवादी भाव भी रहता है। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की कहानियों में, ये प्रश्न हो चुका है। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की, प्रेमचंद की प्रथम उर्दू कहानी संग्रह कौन सा है? ये सोजे वतन, बी छाया, सी मानसरोवर, डी सप्तसरोज। तो सही आंसर होगा प्रेमचंद का प्रथम उर्दू कहानी संग्रह है वो है सोजे वतन, जिसे अंग्रेजों ने क्या किया था? जब्त कर लिया था। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी कौन सा है? ये पूस की रात, बी दो बैलों की कथा, सी क्रिकेट मैच, डी परीक्षा। तो इनका प्रथम कहानी जो हिंदी कहानी है वो कौन है? तो परीक्षा है। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की अंतिम कहानी कौन सा है? यानी हिंदी कहानी का यहाँ बात हुआ है, तो अंतिम हिंदी कहानी कौन सा है? ये क्रिकेट मैच, ये क्रिकेट मैच, बी परीक्षा, सी नशा, डी पंच परमेश्वर। तो इनका प्रथम, इनका अंतिम कहानी कौन सा है? तो क्रिकेट मैच है। याद रखिएगा, प्रेमचंद का हिंदी का प्रथम कहानी परीक्षा और अंतिम कहानी क्रिकेट मैच है। अगला प्रश्न है, भोला महतो ने दूसरी सगाई किससे की? ये Muniya, B Jhuniya, C Panna, D Malti. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पन्ना। अब हमको बताइए यहाँ जो मालती जो आया है वो किस प्रेमचंद का कौन सी रचना का पात्र है? सबको पता है प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास गोदान की ये पात्र है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा पात्र अलग्योझा कहानी का नहीं है? ये Panna, B Raghu, C Muliya, D Malti. तो इसका सही आंसर होगा option number D Malti. Malti किस उपन्यास, उनकी एक प्रसिद्ध उपन्यास है, बताइए किस उपन्यास की वो पात्र हैं? तो गोदान। अगला प्रश्न है, रघु की माँ की मृत्यु के समय रघु का उम्र कितना था? ये दस वर्ष, बी पंद्रह वर्ष, सी छः वर्ष, डी बारह वर्ष। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये दस वर्ष। अगला प्रश्न है, पन्ना के आने पर घर का सारा काम कौन करता था? यानी पन्ना जब नई नई आई थी तो घर का सारा काम कौन करता था? ऑप्शन नंबर ये है Bhola Mahato, B Raghu, C Kedar, D Muliya. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी रघु। यानी पन्ना जब नई नई भोला महतो के घर आई थी तो घर का सारा काम कौन करता था? तो रघु करता था। अगला प्रश्न है, पन्ना के पन्ना के कितने संतान थे? ये दस, बी चार, सी बारह, डी दो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पन्ना के कितने संतान थे? चार संतान थे। अगला प्रश्न है, पन्ना का बड़ा लड़का कौन था? पन्ना का बड़ा बड़ा लड़का कौन था? ऑप्शन नंबर ये है Lakshman, B Kedar, C Bhola Mahato, D Khunnu. तो पन्ना का जो बड़ा लड़का था वो कौन था? केदार था। अगला प्रश्न है, भोला महतो की मृत्यु के बाद, भोला महतो के मृत्यु के बाद घर का सारा भार कौन उठाता है? ऑप्शन नंबर ए है Panna, B Muliya, C Kedar, D Raghu. इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी रघु। अगला प्रश्न है, यह एक कथन है, मैं हूँ ही काकी, मैं हूँ ही काकी, डर किस बात की, यह कथन किसका था? यह कथन ये रघु का, भोला का, केदार का, लक्ष्मण का। तो यह कथन किनका था? तो ऑप्शन नंबर ये रघु का। जब भोला महतो मर जाता है तो रघु पन्ना को कहता है, है ना, जब भोला महतो की मृत्यु हो जाती है तो रघु पन्ना को कहता है कि मैं तो हूँ ही काकी, डर किस बात की है। अगला प्रश्न है, रघु ने रघु ने अपने छोटे छोटे भाइयों के लिए क्या बनाया? ये बक्सा, बी सुराही, डी घड़ी, ए सी घड़ी, डी गाड़ी। तो रघु ने अपने छोटे छोटे भाइयों के लिए गाड़ी बनाया था। अगला प्रश्न है, यह भी एक कथन है, काला सांप है, काला सांप, यह भाव पन्ना के मन में किसके लिए था? ये लक्ष्मण के लिए, बी रघु के लिए, सी केदार के लिए, डी भोला महतो के लिए। तो यह यह जो भाव था, यह ईर्ष्या का भाव, यह प्रारंभ है पन्ना का रघु के लिए था। जब भोला महतो की मृत्यु हो जाती है और रघु जब सभी भाइयों के साथ खेलता है, उनके लिए गाड़ी बनाता है, तो पन्ना को ऐसा लगता है कि काला सांप है, काला सांप ना जाने कब डस दे, ऐसा उसके मन में यह भाव चलता है, क्योंकि वह रघु के प्रति ईर्ष्या भाव रखती है। परंतु जब रघु जिस प्रकार पन्ना के प्रति प्रेम भाव रखता है, इससे उसका हृदय पिघल भी जाता है। तो यह कथन किसका था? तो पन्ना पन्ना का था। अगला प्रश्न है, पन्ना की पन्ना की सबसे छोटी लड़की का क्या नाम था? ये Muliya, B Jhuniya, C Rani, D Lalita. तो पन्ना की सबसे छोटी लड़की कौन थी? तो झुनिया थी, जो उनके चारों संतान में सबसे छोटी थी। अगला प्रश्न है, पन्ना के हृदय में अब रघु के प्रति किस प्रकार का भाव था? ये क्रोध का, बी ईर्ष्या का, सी प्रेम का, डी भाईचारे का। यानी पन्ना के हृदय में अब अब शब्द यहाँ लगा हुआ है, अर्थात जब रघु की मृत्यु हो जाती है उसके बाद की बात है। तो पन्ना के हृदय में अब रघु के प्रति किस प्रकार का भाव था? तो प्रेम का भाव था, यानी मातृत्व प्रेम का भाव था। अगला प्रश्न है, यह भी एक कथन है, तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पिएंगे। यह कथन किसका था? ये रघु का, ये रघु का, बी केदार का, सी लक्ष्मण का, डी मुलिया का। तो यह कथन जो था वो केदार का था। किसका था? केदार का था। वह अपनी माँ पन्ना को कहती है कि तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पिएंगे। क्योंकि जब रघु अपने भाइयों के लिए गाय लाने की बात करता है तब केदार अपनी माँ पन्ना को कहती है कि तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पिएंगे। तो यह कथन किसका था? तो उसका जो बड़ा पुत्र था पन्ना का, केदार, उसी का यह कथन था। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न भी एक कथन है, बच्चों के खाने पीने का यही दिन है काकी, बच्चों के खाने पीने के यही दिन है काकी, इस उम्र में ना खाया तो फिर क्या खाएंगे। यह कथन किसका था, यानी यह किसने कहा था? तो यह किसने कहा था? यानी काकी शब्द प्रयोग है तो पन्ना से कहा गया है। तो यह पन्ना से किसने कहा था? ये Lakshman, B Raghu, C Kedar, D Bhola Mahato. तो यह कथन किसने कहा था? तो रघु ने कहा था। रघु ने कहा था कि बच्चों के खाने पीने के यही दिन है काकी, इस उम्र में ना खाया तो फिर क्या खाएंगे। इसी कथन से, यानी इसी कथन से पन्ना का हृदय पिघल जाता है और रघु के प्रति जो उनके मन में ईर्ष्या भाव था वो ईर्ष्या भाव समाप्त हो जाता है और पुनः वह रघु को भी और रघु के प्रति भी उसका मातृत्व प्रेम आ जाता है। अगला प्रश्न है, रघु की पत्नी का क्या नाम था? रघु की पत्नी का क्या नाम था? ये Muliya, B Muniya, C Panna, D Jhuniya. तो रघु की पत्नी कौन थी? तो ऑप्शन नंबर ये मुलिया थी। अगला प्रश्न है, रघु के घर में अलगाव यानी अलग्योझा किसके कारण हुआ? ये मुनिया के कारण, बी मुलिया के कारण, सी पन्ना के कारण, डी झुनिया के कारण। तो सबको पता है, जैसे ही मुलिया को रघु जब विदा कर कर घर ले आया तैसे ही मुलिया ने क्या किया, झगड़ा करना प्रारंभ कर दिया और अंत में रघु को मुलिया के चलते ही अपनी माता यानी अपनी सौतेली माता और अपने भाइयों से क्या होना पड़ा था, अलग होना पड़ा था, यानी बंटवारा करना पड़ा था। तो रघु के घर में जो अलगाव हुआ था, अलग्योझा हुआ था, उसका मुख्य कारण कौन थी? तो मुलिया ही थी। अगला प्रश्न है, मुलिया का रंग कैसा था? मुलिया का रंग कैसा था? ये सफ़ेद, बी काला, सी गेहुआ रंग, डी लाल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी गेहुआ रंग। अगला प्रश्न है, मुलिया के कुल कितने संतान थे? मुलिया के कुल कितने संतान थे? ये चार, बी दो, सी दस, डी एक। तो मुलिया के कुल दो संतान थे, दोनों क्या थे? लड़के थे। अगला प्रश्न है, मुलिया किसका लौंडी बनकर रहना नहीं चाहती थी? यानी मुलिया जो रघु की पत्नी थी वह किसका लौंडी बनकर रहना नहीं चाहती थी? Option number A Raghu, B Panna, C Bhola Mahato, C Kedar. जिसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी पन्ना की लौंडी बनकर वह रहना नहीं चाहती थी। अगला प्रश्न है, मुलिया के आने के बाद घर का संदूक की कुंजी किसके पास रहने लगा? जब मुलिया को विदा कर कर रघु घर ले आया तो उसके आने के बाद घर का जो संदूक की कुंजी थी जिसमें पैसे रखे जाते थे, उस कुंजी किसके पास रहने लगा? ये पन्ना के पास, बी रघु के पास, सी केदार के पास, डी मुलिया के पास। इसका सही, सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मुलिया के पास। रघु की मृत्यु का मुख्य कारण क्या था? ऑप्शन नंबर ए है केदार, बी निर्धनता, सी मज-, मजदूरी, डी अलग्योझा। तो रघु की मृत्यु का जो कारण था, मुख्य कारण था अलग्योझा था, यानी बंटवारा, जिसके कारण, जिसकी चिंता में वो क्या हुआ, इस संसार को छोड़कर चला गया। और इसी से इस कहानी का नाम भी अलग्योझा रखा गया। अगला प्रश्न है, रघु के मरने के बाद, रघु के मरने के बाद मुलिया के प्रति किसका प्रेम उमड़ पड़ा? ऑप्शन नंबर ये है Kedar, B Panna, C Muliya, D Bholenath, ए, भोलानाथ। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये केदार। जब रघु की मृत्यु हो जाती है तो केदार का जो प्रेम है वो मुलिया के प्रति उमड़ पड़ता है। जब उसकी माँ पन्ना जब उसे कहती है कि बेटे अब तुम भी विवाह कर लो, विवाह के लायक हो गए हो, तो वह बोलता है विवाह क्यों करूँ काकी, दो बच्चे तो हैं। इस प्रकार अंत में केदार और मुलिया के बीच विवाह का भी प्रस्ताव तय हो जाता है। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को जितना हो सके शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं इसी तरह अगली कहानी को यानी एक से बढ़कर एक कहानी लेकर आता रहूँगा। हम इस क्लास में संपूर्ण झारखंड पीजीटी हिंदी सिलेबस को कवर करेंगे। धन्यवाद।